Hello and welcome to PR Learning Lab. My name is Soumya. आज की learn English through Hindi के लेसन में मैं आपको बताऊंगी वर्क प्लेस vocabulary के बारे में। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वर्क प्लेस क्या होता है। वर्क प्लेस मतलब काम करने की जगह। वर्क मतलब होता है काम और प्लेस मतलब होता है जगह। जिस भी जगह पर हम अपना काम करते हैं, चाहे हम कोई बिजनेस करते हों, चाहे हम कोई जॉब करते हों, उस जगह को हम अपना वर्क प्लेस बोलते हैं। उससे रिलेटेड कुछ डिफरेंट वर्ड्स के बारे में आज मैं आपको बताऊंगी। अगर आप कहीं पर भी जाएं तो ये कुछ बेसिक वर्ड्स हैं जिनका मतलब आपको पता होना चाहिए, चाहे आप फर्स्ट टाइम जॉब पर जाएं या फिर जनरली आप एक स्टूडेंट हो। इन सारे ही वर्ड्स का मतलब पता होना सबके लिए बहुत ज़रूरी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please hit the subscribe button और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। वर्क प्लेस vocabulary, सबसे पहला वर्ड यहाँ पर है अकाउंट्स। अकाउंट्स मतलब होता है हमारे ऑफिस के बुक्स, जो हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाते हैं। आपको पता होगा जिसमें जर्नल, लेजर, ये सारी चीज़ें हम अपने अकाउंट्स में लिखते हैं कि हमने कितने खर्चा करा, कितना अर्न करा, क्या क्रेडिट है, क्या डेबिट में देना है, तो वो सारी चीज़ें हमारा अकाउंट्स मेंटेन करता है। नेक्स्ट है एड्स। एड्स मतलब होता है एडवर्टीजमेंट। नेक्स्ट मतलब है एडवर्टाइज। एड्स को हम एडवर्टाइज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरी कंपनी में मैं कोई प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती हूँ या फिर प्रोडक्ट्स बनाती हूँ, तो उन प्रोडक्ट्स को मैं एडवर्टाइज करूँगी। एडवर्टाइज मतलब उनको मैं पूरे वर्ल्ड में दिखाऊंगी थ्रू टेलीविजन, थ्रू न्यूज़पेपर, ताकि लोगों को मेरे प्रोडक्ट के बारे में पता लगे। सोशल मीडिया का यूज़ भी मैं एडवर्टाइज करने के लिए कर सकती हूँ। नेक्स्ट है अफोर्डेबल। अफोर्डेबल मतलब जब कोई भी चीज़ अफोर्डेबल होती है तो वो बहुत ज़्यादा महंगी नहीं होती, वो कम एक्सपेंसिव होती है, सस्ती होती है वो चीज़ एक बिजनेस के लिए, तो उसे हम कहते हैं अफोर्डेबल, जो एक कंपनी अफोर्ड कर सकती है। नेक्स्ट होता है एजेंडा। एजेंडा होता है कंपनी का गोल। फॉर एग्जाम्पल हर कंपनी शॉर्ट टर्म प्लान्स बनाती है, छोटे प्लान्स, लॉन्ग टर्म प्लान्स बनाती है, तो उसका जो ऑब्जेक्टिव होता है, जो भी कंपनी को उन प्लान्स को बनाकर अचीव करना होता है, उसे वो बोलती है एजेंडा, कंपनी का एजेंडा या फिर कंपनी का ऑब्जेक्टिव। नेक्स्ट है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट हमेशा दो पार्टीज के बीच में बनता है। फॉर एग्जाम्पल अगर बिजनेस ने किसी एक पार्टी से कुछ लोन लिया है और वो बाद में देने का प्रॉमिस करता है, तो वो दोनों एक एग्रीमेंट बनाते हैं जिसमें वो सारी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखते हैं और दोनों पार्टीज उसमें साइन करती हैं। एग्रीमेंट में जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे होते हैं वो दोनों ही पार्टीज को फॉलो करने ज़रूरी हैं।
कभी भी एक कंपनी एग्रीमेंट नहीं बना सकती, किन्हीं भी दो इंडिविजुअल्स, दो कंपनीज, दो ग्रुप्स का वहाँ पे रहना ज़रूरी होता है। नेक्स्ट है बेनिफिट्स। बेनिफिट्स का हिंदी वर्ड होता है लाभ। बेनिफिट्स मतलब एक कंपनी को कोई डिसीजन लेकर क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, या फिर एक इंडिविजुअल को, जैसे कि मैं हूँ, अगर मैं किसी कंपनी में जॉब करूँगी तो मैं वहाँ पर सबसे पहले यही चीज़ देखूँगी कि जॉब करने के बाद मुझे वहाँ से क्या लाभ होगा, मुझे वहाँ पर रहकर क्या बेनिफिट्स मिलेंगे जो मुझे फ्यूचर में काम आएंगे, वो होते हैं बेनिफिट्स। नेक्स्ट है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। हर कंपनी के, स्पेशली जो बड़ी कंपनीज होती हैं उसमें कुछ डायरेक्टर्स होते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वो होते हैं जो मिलकर कंपनी के सारे इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बॉन्ड। बॉन्ड होता है जो कंपनी ऑफर करती है लोगों को। फॉर एग्जाम्पल, मैंने किसी कंपनी का बॉन्ड खरीदा, उसके लिए मैंने काफ़ी सारा अमाउंट पे किया और मुझे उस कंपनी ने बॉन्ड्स दे दिए। तो कंपनी को जब जब प्रॉफिट होता है तो हर मंथ कंपनी को मुझे एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट वापस करना होगा, क्योंकि मैंने कंपनी को स्टार्टिंग में पैसे दिए हैं उनकी हेल्प करने के लिए, कुछ अमाउंट उन्हें दिया है, तो मुझे हर महीने, हर मंथ एक फिक्स्ड रेट ऑफ अमाउंट पर इंटरेस्ट मिलेगा। डिपेंड करेगा कि मैंने कितना अमाउंट कंपनी को स्टार्टिंग में दिया है उस पर। नेक्स्ट होता है बोनस। बोनस हम बोलते हैं प्रॉफिट को। For example, I am an employee in a company, मैं कहीं पर काम करती हूँ तो मेरे जॉब में तो मुझे जॉब के साथ, मेरी सैलरी के साथ और एक्स्ट्रा बोनस मिला है, मतलब मुझे कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट मिला है मेरे वर्क को देखते हुए, तो ये होता है बोनस। नेक्स्ट होता है बुक कीपिंग। जैसे कि मैंने आपको बताया अकाउंट्स क्या होते हैं, लेजर, जर्नल, ये सारे अकाउंट्स कहलाते हैं, इनको हम अकाउंट्स कहते हैं। इनको मेंटेन करना बुक कीपिंग होता है। जर्नल, लेजर, इन सारी चीज़ों को, बैलेंस शीट जब हम मेंटेन करते हैं, जर्नल, लेजर, बैलेंस शीट, इन सारी चीज़ों को बनाना, इनको मेंटेन रखना is known as book keeping. Next होता है बोरो। जब भी हम किसी चीज़, कोई चीज़ बोरो करते हैं, मतलब हमने वो चीज़ उधार पर ली है और हम फ्यूचर में उस चीज़ को रिटर्न कर देंगे, वापस कर देंगे, उसे हम बोलते हैं बोरो। जब भी हम कोई चीज़ लेते हैं जो हमें वापस नहीं करनी होती तो उसे हम बोरो नहीं बोलते। बोरो सिर्फ उन्हीं चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है जो हमें रिटर्न करनी होती है आगे फ्यूचर में। नेक्स्ट है बॉस। बॉस मतलब कंपनी का मालिक। कंपनी के मालिक को हम बोलेंगे boss. Bottom line. Bottom line होती है कंपनी की इनकम। जितने भी पैसे, जितना भी अमाउंट कंपनी ने अर्न किया है, उसमें से जब वो अपने सारे एक्सपेंसेस निकाल देती है, अपने सारे एक्सपेंसेस कर देती है, उसके पास जो अमाउंट कंपनी के पास बचता है उसे हम बोलते हैं कंपनी का बॉटम लाइन। नेक्स्ट है बजट। हर जॉब, हर बिजनेस, हर इंडिविजुअल, हर फैमिली भी अपना एक बजट बनाती है कि हमें ईयरली या फिर हमें मंथली या फिर हमें क्वार्टरली सिर्फ इतने ही पैसे खर्च करने हैं और उसमें हमें ये ये चीज़ें अचीव करनी है।
तो उसी तरीके से कंपनीज भी अपना एक बजट बनाती हैं कि इससे ज़्यादा खर्चा कंपनी को नहीं करना है, उन्हें इतने ही पैसों में अपना सारा काम करना है, उसे हम बोलते हैं बजट। नेक्स्ट है बिजनेस। बिजनेस मतलब होता है एंटरप्रेन्योरशिप। जैसे कि आपने ये वर्ड सुना होगा अपनी डे टू डे लाइफ में। बिजनेस करने का मतलब है अपना खुद का काम करना। बिजनेस में हमारा कोई बॉस नहीं होता, वो काम हमारा खुद का होता है, हम खुद अपना एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं। पर ये वर्ड जॉब वर्ड से काफ़ी अलग होता है, तो इसे हम कहते हैं बिजनेस। नेक्स्ट है बाय या फिर बायर। बाय मतलब होता है कोई चीज़ खरीदना, किसी चीज़ को बाय करना, और बायर मतलब होता है खरीदार, यानी कि कस्टमर जो उस चीज़ को खरीद रहा है वो होता है बायर। कैलकुलेशन। कैलकुलेशन मतलब होता है हिसाब किताब करना। किसी भी बिजनेस में, इवन हमारी डे टू डे लाइफ में हमें कई बार कैलकुलेट करने की ज़रूरत पड़ती है चीज़ों को, बड़े-बड़े नंबर्स को, फिगर्स को। राशन में कितना अमाउंट लगेगा या फिर कंपनी का कितना बजट है, कंपनी फ्यूचर में कितना अर्न कर पाएगी, कितने उसके एक्सपेंसेस हुए हैं, क्या उसका प्रॉफिट है, ये सारी चीज़ें हम कैसे निकालते हैं, कैलकुलेट करके निकालते हैं, तो हम यूज़ करते हैं कैलकुलेशन। नेक्स्ट है कैपिटल। कोई भी बिजनेस बिना पैसों से, बिना कुछ अमाउंट लगाए स्टार्ट नहीं होता। किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए पैसों की ज़रूरत पड़ती है, तो वो अमाउंट जिससे लोग अपना एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं, एक कंपनी खोलते हैं, उस अमाउंट को बोलते हैं कैपिटल। फॉर एग्जाम्पल, एक कंपनी दो लोग मिलकर स्टार्ट कर रहे हैं, दोनों ही पाँच-पाँच लाख रुपए लगा रहे हैं, तो वो टेन लाख रुपीस टोटल हुआ कंपनी का कैपिटल जिससे कंपनी स्टार्ट हुई है। नेक्स्ट वर्ड है कंपनी। इसका मतलब हम सभी को पता है क्योंकि मैंने ये वर्ड कई बार अभी भी यूज़ भी किया है। कंपनी वो होती है जहाँ पर हम काम करते हैं, वो होती है हमारी कंपनी। नेक्स्ट वर्ड है करियर। करियर मतलब होता है किसी का जॉब। फॉर एग्जाम्पल, मुझे आगे लाइफ में सोशल मीडिया मैनेजर बनना है, तो वो हुआ मेरा करियर, मेरा जॉब। नेक्स्ट वर्ड है कैंपेन। हर कंपनी डिफरेंट कैंपेन्स रन करती है। कुछ सोशल इशू के रिगार्डिंग कैंपेन्स रन करती है, कुछ इन्वायरमेंट के रिगार्डिंग करेगी, कुछ डिसेबल पर्सन्स के लिए करेगी, कुछ, अ, पोल्यूशन के अगेंस्ट करेगी, कुछ अपने प्रॉफिट्स बढ़ाने के लिए करेगी। तो इसी तरीके से हर कंपनी अपने कुछ कैंपेन्स वगैरह होस्ट करती है, उसे हम बोलते हैं कैंपेन। नेक्स्ट वर्ड है क्लाइंट। अगर मैं किसी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरर हूँ, मेरी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, तो जितने भी लोग मुझसे मेरा सामान खरीदते हैं, चाहे होलसेल पे लें, चाहे रिटेल पे लें, चाहे कैसे भी लें, वो सारे हुए मेरे क्लाइंट्स, मतलब कि मेरे कस्टमर्स एक तरीके से।
उसे हम बोलते हैं क्लाइंट। नेक्स्ट है कोल्ड कॉल। कोल्ड कॉल हम उन कॉल्स को कहते हैं जैसे कि for example I work for a company जहाँ पर मुझे टेली कॉलिंग करनी है। अगर मैंने किसी से ऑलरेडी बात कर ली है और अगर वो हमारे प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड नहीं है और अगर मैं उनको एक और बार कॉल करती हूँ, या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमें डोर टू डोर विजिट्स करने पड़े, उन्हें हम बोलते हैं कोल्ड कॉलिंग। नेक्स्ट है सेंसस। सेंसस हम बोलते हैं सर्वे को कि अगर मुझे देखना है कि मार्केट कंडीशंस कैसी हैं या फिर फ्यूचर में मेरे प्रोडक्ट मार्केट में चलेगा या नहीं चलेगा, तो उसके लिए मुझे मार्केट को ऑब्जर्व करना आना चाहिए। मुझे पता होना चाहिए कि मार्केट में किस चीज़ की डिमांड है, फ्यूचर में किस चीज़ की डिमांड रहेगी, तो वो हमें बताता है सेंसस। नेक्स्ट है कंपटीशन। अब ज़रूरी तो नहीं है कि मार्केट में हर चीज़ की सिर्फ एक ही कंपनी हो, हर चीज़ की, चाहे वो कोई प्रोडक्ट हो या फिर कोई सर्विस हो, एक से ज़्यादा कंपनीज ज़रूर होंगी जो फाइट कर रही होंगी, जो एक कंपटीशन में होंगी। तो उन कंपनीज को जब वो आपस में सेम प्रोडक्ट बेचती हैं और किसी एक कंपनी का प्रोडक्ट ज़्यादा पसंद किया जाता है दूसरे से, या फिर कभी-कभी दूसरे का प्रोडक्ट ज़्यादा पसंद आ जाता है, तो ये है दो कंपनीज के बीच का कंपटीशन। नेक्स्ट है कंज्यूमर। कंज्यूमर वो इंसान होता है, कोई भी इंडिविजुअल जो हमारे प्रोडक्ट को कंज्यूम कर रहा है, जो उसे खरीद रहा है और कंज्यूम कर रहा है, मतलब कि उसे ले रहा है, उसे यूज़ कर रहा है, वो हुआ हमारा कंज्यूमर। नेक्स्ट है कॉपीराइट। ये वर्ड भी आपने कई बार सुना होगा। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अपने नाम से कोई आर्टिकल पोस्ट किया है, तो कोई भी और कंपनी या कोई भी एक इंडिविजुअल मेरे आर्टिकल को अपनी वेबसाइट पर पोस्ट नहीं कर सकता, क्योंकि वो मैंने लिखा है। मुझसे बिना पूछे कोई भी कंपनी, कोई भी इंडिविजुअल ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि उस कंटेंट पर मेरा कॉपीराइट है, वो मेरा ओरिजिनल कंटेंट है। अगर किसी कंपनी या किसी इंडिविजुअल ने ऐसा किया कि उन्होंने मेरा कंटेंट मुझसे बिना पूछे यूज़ कर लिया, तो मैं उन्हें स्यू कर सकती हूँ, मतलब कि मैं पुलिस कंप्लेंट या फिर उन्हें कोर्ट तक भी इस चीज़ के लिए ले जा सकती हूँ, और हो सकता है उन्हें मुझे काफ़ी बिग अमाउंट इस चीज़ के लिए देना भी पड़े। इसे बोलते हैं कॉपीराइट, किसी चीज़ पर कॉपीराइट होना, किसी का ओरिजिनल कंटेंट होना। नेक्स्ट है कॉस्ट। कॉस्ट मतलब किसी भी चीज़ की, किसी भी प्रोडक्ट का अमाउंट, वो होगी उसकी कॉस्ट। नेक्स्ट क्रेडिट। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, डे टू डे लाइफ में भी हम इसे यूज़ करते हैं और कम-, बड़ी-बड़ी कंपनीज भी इसे काफ़ी बार यूज़ करती हैं। क्रेडिट मतलब होता है अमाउंट का हमारे पास आना। जब भी एक इंडिविजुअल के पास अमाउंट आ रहा है, पैसे आ रहे हैं, या फिर एक कंपनी के पास पैसे आ रहे हैं, तो उसे हम बोलेंगे पैसों का क्रेडिट होना, मतलब कि उनका आना। आपने देखा होगा कि जब भी आपको बैंक से मैसेज आता है तो आपको ऐसे लिखा होता है your account has been credited with this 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 amount. तो क्रेडिट मतलब होता है पैसों का आना। और डेबिट, D E B I T, इसका मतलब होता है पैसों का हमारे पास से जाना। जब भी हम कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो हमारे पास मैसेज आता है that your amount जब भी हम कोई ट्रांजैक्शन करते हैं हमारे पास मैसेज आता है that your account has been debited with this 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 amount. इसका मतलब होता है अमाउंट का जाना। क्रेडिट का एक और मतलब होता है, क्रेडिट का मतलब होता है उधार। दो मतलब होते हैं क्रेडिट के, एक तो पैसों का आना और एक उधार पर कुछ सामान देना, मतलब कि पैसों का फ्यूचर में हमारे पास आना, ये मतलब होता है क्रेडिट का। नेक्स्ट है करेंसी। करेंसी हर कंट्री की अलग होती है, जैसे कि हमें पता है किसी की रुपीज़ होती है, किसी की डॉलर्स होती है, किसी की पाउंड्स होती है, किसी की दिरहम होती है, तो ये होती हैं डिफरेंट करेंसीज। नेक्स्ट है डेटा। हर कंपनी का अपना एक डेटा होता है, प्रॉफिट्स का, लॉसेस का, डेबिट होने का, चीज़ों का, क्रेडिट होने का, सारी ट्रांजैक्शंस का, तो वो होता है डेटा। नेक्स्ट है डेडलाइन। हर कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को एक डेडलाइन देती है। जैसे कि मैं एक कंपनी की बॉस हूँ तो मैं अपने एम्प्लॉयज़ को कोई डेडलाइन दूंगी कि तुम सबको ये काम इतने बजे तक या फिर इतनी डेट तक मुझे पूरा करके देना है, तो वो होती है डेडलाइन। नेक्स्ट है डील। डील भी एक तरीके से एक अग्रीमेंट की तरह होती है, ये भी दो पार्टीज के बीच में होती है, डील करना। नेक्स्ट वर्ड है डेबिट, जो कि मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पर बता चुकी हूँ, पैसों का जाना, ये होता है डेबिट। नेक्स्ट है डायरेक्टर। मैंने आपको पिछली स्लाइड में भी बताया था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं। डायरेक्टर भी एक कंपनी के बॉस की तरह ही होते हैं, काफ़ी रोल्स वो प्ले करते हैं, लाइक एक एम्प्लॉय, एक ऑफिसर, कंपनी के ट्रस्टी, सब कुछ मैनेज करते हैं, सब कुछ कंट्रोल करते हैं। एक डायरेक्टर को भी हम बॉस के लेवल पर ही देखते हैं। नेक्स्ट है डिस्काउंट। डिस्काउंट मतलब कि पैसों का कम होकर देना, डिस्काउंट मतलब कि छूट देना। फॉर एग्जाम्पल, मैं कुछ लेने के लिए गई हूँ और वो फोर्टी रुपीज़ का है, तो शॉपकीपर ने मुझे उस पर डिस्काउंट दिया फाइव रुपीज़ का, तो अब वो मुझे थर्टी फाइव रुपीज़ में वो चीज़ देगा। तो ये जो फाइव रुपीज़ उसने कम करे हैं, इसे हम बोलेंगे फाइव रुपीज़ का डिस्काउंट दिया है। नेक्स्ट है डाउन पेमेंट। फॉर एग्जाम्पल, एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से कुछ उधार पर सामान लेता है, लेकिन वो थोड़ा सा अमाउंट उसको दे देता है और बाकी का वो धीरे-धीरे करके देता है। तो वो जो स्टार्टिंग में अमाउंट दिया जाता है सामान लेने के साथ, उसे हम बोलते हैं कुछ डाउन पेमेंट कर देना, थोड़े से पैसे शुरुआत में दे देना। नेक्स्ट वर्ड है ड्यूटीज़। हर एम्प्लॉय की अपनी खुद की एक ड्यूटी होती है कंपनी में। किसी की ड्यूटी होगी अकाउंट्स पर काम करना, किसी की ड्यूटी होगी मार्केटिंग देखना, किसी की ड्यूटी होगी एडवर्टाइजिंग करना। तो सब एम्प्लॉयज़ की अपनी एक अलग ड्यूटी होती है, इन्हें हम बोलते हैं ड्यूटीज़। नेक्स्ट है एम्प्लॉय। एम्प्लॉय मतलब वो सारे लोग जो एक कंपनी में काम करते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव भी एक रोल होता है, एक पोजीशन होती है, जैसे कि एम्प्लॉय वो सारे लोग होते हैं जो काम करते हैं। मैंने आपको ऐसी कई पोजीशंस का नाम बताया, बॉस, डायरेक्टर, उसी तरीके से एक होता है executive, like for example senior executive of a company, executive director of a company, तो एग्जीक्यूटिव भी एक सीनियर पोजीशन ही मानी जाती है। नेक्स्ट वर्ड है एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर वो इंडिविजुअल होता है, वो इंसान होता है जो अपना खुद का बिजनेस शुरू करता है, उसे हम बोलेंगे एंटरप्रेन्योर। कोई भी इंसान जो किसी दूसरे के अंडर जॉब कर रहा हो वो उसको हम एंटरप्रेन्योर नहीं बोलेंगे। एंटरप्रेन्योर वही होता है जो अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करता है और अपने काम का बॉस होता है। नेक्स्ट वर्ड है एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट मतलब होता है गुड्स का बाहर भिजवाना। हमें पता है कि बहुत सारे ऐसे कंट्रीज होते हैं जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करते हैं, आपस में चीज़ों का लेन देन करते हैं। तो जब भी एक जगह से दूसरी जगह पर सामान जा रहा होता है, गुड्स जा रहे होते हैं, तो उसे हम बोलते हैं चीज़ों का एक्सपोर्ट होना। नेक्स्ट है इक्विपमेंट। इक्विपमेंट वो सारी चीज़ें होती हैं जो एक वर्किंग के टाइम एक एम्प्लॉय यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं एक कारपेंटर की, तो कारपेंटर भी बहुत सारे इक्विपमेंट्स यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल एक हैमर, हथौड़ा, वुड, लकड़ी, ये सारे उसके इक्विपमेंट्स हैं जिनको वो यूज़ करके अपना सामान बनाता है। नेक्स्ट है एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस मतलब कंपनी के खर्चे। नेक्स्ट वर्ड है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी मतलब कितने अच्छी तरीके से कंपनी काम कर रही है, कंपनी कितनी एफिशिएंट है, उसे हम बोलेंगे एफिशिएंसी। बहुत कंपनीज की एफिशिएंसी हाई होती है, मतलब वो अच्छे से काम कर रही होती हैं। कुछ कंपनी की एफिशिएंसी लो होती है, मतलब वो उतने अच्छे से स्पीड अप करके काम नहीं कर पाते। नेक्स्ट है फैसिलिटी। फैसिलिटी मतलब सुविधाएं। एक कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को क्या-क्या फैसिलिटीज़ दे रही है, कितनी सुविधाएं दे रही है, वो वर्ड होता है फैसिलिटी। नेक्स्ट वर्ड है फंड। फंड मतलब भी होता है अमाउंट, कुछ पैसे, उसे हम बोलते हैं फंड। फंड कलेक्ट किया जाता है किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए। फॉर एग्जांपल कंपनी कोई इंपॉर्टेंट कैंपेन रन करने वाली है जिसमें वो कोई सोशल इशू पर बात करेगी या फिर पोल्यूशन पे बात करेगी फॉर एग्जांपल, तो उसके लिए कंपनी को कुछ पैसों की ज़रूरत है, कुछ अमाउंट की ज़रूरत है, तो वो फंड इकट्ठा करेगी, वो आके लोगों के पास उनसे फंड मांगेगी, मतलब एक स्पेशल पर्पस के लिए अमाउंट मांगेगी। नेक्स्ट वर्ड है फाइनेंशियल। फाइनेंशियल मतलब अमाउंट, पैसों से related. Financial conditions of a company, हम बोलते हैं उस कंपनी के फाइनेंशियल कंडीशंस अच्छे हैं या किसी कंपनी के फाइनेंशियल कंडीशंस बुरे हैं, तो वो हमें फाइनेंशियल वर्ड से पता लगता है। नेक्स्ट वर्ड है फैक्ट्री। फैक्ट्री किसी भी चीज़ की हो सकती है जहाँ पर भी काम होता है, जहाँ पर भी गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं, चीज़ें बनाई जाती हैं, अ, उन्हें हम बोलते हैं फैक्ट्रीज। और फैक्ट्रीज में बनने के बाद वो आगे मार्केट में आती हैं। आई होप आपको ये वीडियो लेसन क्लियर हो गया है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए and don't forget to subscribe to our channel. Thanks for watching.